शीला और उसकी बेटी राधे नगर नाम के एक गांव में रहते थे। शीला लोगों के घरों में कपड़े धोने और सफाई का काम करती थी और उसकी बेटी घर पर ही रहकर लोगों के कपड़े सिलती थी और इस तरह दोनों मिलकर घर चला रहे थे। शीला का पति मोहन किसी काम का न था। वो तो बस सारा दिन गांव में घूमता रहता था और लोगों को मुफ्त में सलाह देता रहता था।
अरे दीनू, तू कल जाकर वैसा ही करना जैसा मैंने कहा है तुझसे, ठीक है ना? देखना मेरी ये सलाह तेरे लिए बड़े काम की होगी और तेरी जिंदगी बदल जाएगी भाई।
तभी वहां पर उस गांव का सरपंच आ जाता है।
मोहन तो दिन भर गांव में घूमता रहता है और सबको मुफ्त में सलाह देता रहता है। इससे क्या तेरा गुजारा चल जाता है? तू कोई काम धंधा क्यों नहीं करता?
अरे मुखिया जी, मुझे क्या जरूरत है जो मैं काम करूं, हैं? मेरी पत्नी है, बेटी है, अरे वो है तो सही सब काम करने के लिए, हैं? फिर मैं क्यों बेकार में मेहनत करूं बताइए? अगर आपको भी किसी चीज के बारे में सलाह लेनी हो तो मुझे बताइएगा, ठीक है ना?
ये बोलकर मोहन वहां से चला जाता है। गांव वाले भी उससे परेशान थे। शीला इस बात से दुखी रहती थी कि उसकी जवान बेटी है शादी के लायक और उसके पति को उसकी कोई चिंता ही नहीं। वो कैसे अकेले उसकी शादी करेगी और ऊपर से उसकी बेटी ठीक से बोल भी नहीं पाती थी। उसको बोलने में थोड़ी दिक्कत होती थी और वो रुक रुक कर बोलती थी। एक दिन की बात है, शीला अपनी बेटी माला से कहती है, माला बेटी, मैं सोच रही थी कि अब तेरी शादी कर दूं, तू शादी के लायक हो गई है अब। अरे माँ, तू भी कै, कैसी बातें करती है, जरा जरा मु, मुझे देख तो सही, अ, क, क, कौन कौन करेगा मुझसे शादी? <laughs> जैसे ही क, कोई मुझसे बात करेगा तो तो वो मेरे बोलने से वो मेरे बोलने से ही भाग जाएगा।
अरे ठीक ही तो कह रही है, हैं? जरा देख तो सही कितनी बदसूरत है ये। तेरी बेटी से कोई नहीं करने वाला शादी वादी। हाँ, इसी तरह सारी उम्र हमारे सर पर ही बैठी रहेगी, कोई अंधा ही करेगा इससे शादी वादी।
अरे अपनी बेटी के लिए भी कोई ऐसे बोलता है क्या? खुद तो कोई काम करते नहीं हो और हमारे अंदर कमियां निकालते हो।
अरे तो क्या करूं, एक बेटा तो दे नहीं सकी मुझे और बात करती है। अगर मेरा एक बेटा होता तो मुझे ऐश करवाता।
ऐसा कहकर वो वहां से चला जाता है। माला रोने लगती है और कहती है, माँ, तू तूने मुझे पैदा होते ही म, मार क्यों नहीं दिया? मेरी तो किस्मत किस्मत ही खराब है। म, मेरी मेरी वजह से तो, तो तुझे भी कितना सुनना पड़ता है पिताजी से। माला रोते हुए वहां से चली जाती है और बाहर एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है। हे भगवान, तो तुमने मुझे ऐ, ऐसा क्यों बनाया? न, ना तो म, मैं ठ, ठ, ठीक से बोल सकती हूँ, ना मैं द, द, देखने में सुंदर हूँ। कौन करेगा मुझसे शादी? मेरी माँ को मेरी कितनी चिंता है, कैसे वो बेचारी मेरी शादी करेगी? माला जोर जोर से रोने लगती है। तभी वो कुछ दूरी पर एक चमकती हुई चीज देखती है। वो चीज बहुत चमक रही थी। माला उसके पास जाती है और देखती है कि वो तो कोई आईना है। वो उसे उठाकर देखने लगती है। उस आईने में उसे अपना चेहरा दिख रहा था और वो भी बहुत सुंदर। माला ये देखकर थोड़ी हैरान हो गई और बार बार अपना चेहरा देखने लगी और कहने लगी, मैं मैं भी पागल हो गई हूँ शायद। बस यही एक कमी रह गई थी कि अब मैं पागल हो जाऊं। देखो तो इस आईने में मम्मा मुझे अपना चेहरा कितना सुंदर दिख रहा है। मेरा दिमाग खराब हो गया है शायद। ऐसा कहकर वो उस आईने को लेकर अपने घर चली जाती है और उसे एक जगह रखकर सो जाती है। अगले दिन शीला अपने काम पर चली जाती है और उसका पति आज घर पर ही था। वो थोड़ा बीमार था। वो अपनी पत्नी को आवाज लगाता है।
<coughs> अरे शीला कहाँ है तू? अरे <coughs> अरे जरा देख तो, अरे मुझे क्या हो गया है? अरे मैं उठ नहीं पा रहा हूँ।
तभी माला अंदर से आती है और कहती है, क्या हुआ पिताजी? आ, आपकी तबीयत ठीक नहीं है आज?
अरे तू क्यों आ गई मेरे सामने? जब भी तुझे देखता हूँ मेरा दिमाग खराब हो जाता है। चल जा यहाँ से, अपनी माँ को भेज।
पिताजी, माँ तो काम पर चली गई है। सवेरे सवेरे ही उसे शायद पता नहीं होगा कि आपकी तबीयत खराब है। आप मुझे बता दो कि आपको क्या चाहिए।
अरे वो थोड़ा सा जहर ला के दे दे मुझे जल्दी से।
अरे पिताजी, ये ये आप क्या कह रहे हैं? ऐसा मैंने क्या किया है कि आप मुझसे हमेशा नाराज़ रहते हैं? वो रोती हुई अंदर चली जाती है और फिर से अपने आप को कोसने लगती है कि क्या मैं सच में इतनी बुरी हूँ कि मेरे पिताजी भी मुझसे न, नफरत करते हैं। फिर वो उसी आईने को देखती है और उसे देखकर कहती है, अरे ये कै, कैसा आईना है और ये भी मेरा म, मजाक बना रहा है। मुझे इस आईने में सुंदर दिखाकर। वो गुस्से में उसे जमीन पर पटक देती है, लेकिन वो आईना टूटा नहीं और उसमें से किसी के हंसने की आवाज आने लगी। अरे ये कौन हंस रहा है? कौन है यहाँ? लगता है मेरे वहां ही होगा ये। माला फिर से उस आईने को देखने लगती है। वो बहुत सुंदर दिख रही थी। वो अपने आप को देखते ही जा रही थी। आईने, काश तू मुझे सच में इतना ही सुंदर बना देता और मेरी आवाज भी ठीक कर देता तो कितना अच्छा होता। माला के बोलते ही वो सच में सुंदर हो जाती है, लेकिन उसको इस बात का पता नहीं चलता कि वो सुंदर हो गई है। शाम को उसकी माँ आती है और देखती है कि उसके पति की तबीयत तो खराब है, तो वो उसे दवा देकर अपनी बेटी को आवाज लगाती है। माला, माला, बेटी कहाँ है तू? अभी आई माँ। माला अंदर से बाहर आती है तो उसकी माँ उसको पहचानती ही नहीं। अरे तुम कौन हो और मेरे घर में क्या कर रही हो? मेरी बेटी कहाँ है? माँ, क्या हुआ है तुम्हें? मुझे पहचान क्यों नहीं रही? मैं माला ही तो हूँ। लेकिन मेरी बेटी तो इतनी सुंदर नहीं थी।
ये क्या बोल रही है तू माँ? माला अपनी माँ के साथ उसी आईने के सामने जाती है और माँ को सारी बात बता देती है। वो दोनों मिलकर उस आईने के पास जाती है। शीला भी उसमें अपना चेहरा देखती है तो वो भी महारानी दिख रही थी। उस आईने में शीला तो ये देखकर खुश हो गई और अपनी बेटी से कहने लगी, अरे बेटी, लगता है ये तो कोई जादुई आईना है, क्या पता इसमें दिखने वाली बात सच हो जाए। तू इसके बारे में किसी को कुछ मत बताना। ठीक है माँ, मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगी। और फिर कुछ दिनों बाद जो कुछ भी उस जादुई आईने में दिखता वो सच होने लगा। अचानक शीला जिस घर में काम करती थी उस घर की सेठानी ने शीला को अच्छे काम करने के बहुत से पैसे दिए। शीला पैसे लेकर हैरान हो गई। वो सोच रही थी कि आज तक तो मालकिन ने कभी उसे इतने पैसे नहीं दिए, तो आज ऐसा क्या हो गया। खैर, वो पैसे लेकर घर आ गई। घर लौटते समय उसे एक दुकान में सिलाई की एक मशीन दिखी तो उसने अपनी बेटी के लिए वो मशीन खरीद ली और घर पहुंचकर उसे अपनी बेटी को दे दिया। मशीन देखकर उसकी बेटी बहुत खुश हुई। खुशी के मारे वो जोर जोर से चिल्लाने लगी तो उसकी आवाज भी ठीक हो गई। शीला के पास अब भी कुछ पैसे बचे हुए थे। उसने वो पैसे संभाल कर रख दिए। अब तो शीला और माला दोनों मिलकर लोगों के कपड़े सिलने लगी थी और देखते ही देखते कुछ ही दिनों में उनके यहाँ कपड़े सिलवाने वालों की लाइन लग गई। शीला और माला को तो सांस लेने की भी फुर्सत नहीं थी। माँ, क्यों ना हम पिताजी को भी इस आईने के सामने ले जाएं? क्या पता आईने में देखने से वो भी सुधर जाएं। हाँ बेटी, तू ठीक कहती है, एक बार कोशिश करके देखने में हर्ज क्या है। शाम को वो दोनों मोहन को उस आईने के सामने लेकर आती हैं। मोहन जब आईने में देखता है, आईने, मेरे पिताजी को भी ठीक कर दो, कुछ ऐसा कर दो कि ये भी कुछ काम करने लग जाएं। अगली सुबह चमत्कार हो जाता है। मोहन काम पर जाने के लिए तैयार हो जाता है।
माला बेटी, मैं सोच रहा था कि बड़े दिनों से कुछ काम नहीं कर रहा, आज से मैं भी कुछ काम करूंगा।
मोहन काम करने के लिए घर से बाहर चला जाता है। शीला और उसकी बेटी माला दोनों हैरान थीं। वो दोनों जान गई थी कि ये सब उस जादुई आईने का कमाल है। एक दिन वो दोनों उस आईने को ढूंढने लगी जहां कि उन्होंने उसे छुपा कर रखा था। उन्होंने वहां बहुत ढूंढा पर आईना वहां नहीं था। अचानक आईना गायब होने की वजह से दोनों परेशान हो गईं। उन्हें लगा कि कहीं ये सब उनसे छिन ना जाए। खैर, बहुत ढूंढने के बाद भी आईना नहीं मिला। दोनों माँ बेटी सो जाती हैं।
अगले दिन माला उसी पेड़ के नीचे बैठकर सोचने लगी कि आज वो जो भी है, उस आईने की वजह से ही है। वो उस जादुई आईने को धन्यवाद देती है और वहां से चली जाती है। आज तक भी उसे पता नहीं चला कि वो आईना कहाँ से आया और कहाँ चला गया। शायद भगवान ने उसका दुख दूर करने के लिए ही उस आईने को उसे दिया था और जब सब ठीक हो गया तो वो आईना वहां से गायब हो गया।
जादुई गुल्लक। रामपुर गांव में मोहित नाम का लड़का अपने माता पिता के साथ रहता था। मोहित के पिता एक फैक्ट्री में काम करते थे। उनकी कमाई से ही उनका घर चलता था। भले ही उनके पास इतने पैसे ना हो, लेकिन फिर भी मोहित के पिता उसे किसी चीज की कमी नहीं होने देते थे। मोहित के पिता बहुत मेहनत करते थे। कभी कभी तो वो देर रात को घर पहुंचते थे। पूरे दिन काम करने के बाद जब वो थके हारे घर आते थे तो अपने बेटे का चेहरा देखकर उनकी सारी थकावट दूर हो जाती थी। मोहित के पिता हमेशा मोहित को अच्छी शिक्षा देते थे। वो रोज सुबह जल्दी उठकर पौधों को पानी दिया करते थे।
पिताजी, मैं आपको हमेशा देखता हूँ कि आप रोज पौधों में पानी डालते हो। आप ऐसा क्यों करते हो?
बेटा, हमें अपने पर्यावरण को अच्छा रखने के लिए अपने आसपास पौधे लगाने चाहिए और पौधों में भी हमारी तरह जीवन होता है। जैसे हमें जीने के लिए खाना चाहिए, वैसे ही पौधों को जीने के लिए पानी।
ठीक है पिताजी, अब से मैं भी रोज पौधों को पानी दिया करूंगा।
तब से मोहित को भी पौधों में पानी डालना अच्छा लगने लगा। वो रोज पौधों को पानी दिया करता था। मोहित अपने स्कूल में भी पौधे लगाने लगा। मोहित भले ही खुद भूखा रह जाए, मगर पौधों को पानी डालना वो कभी नहीं भूलता था। एक दिन स्कूल में एक टीचर उसके पास आते हैं।
मोहित बेटा, मैं तुम्हें आजकल रोज देखता हूं कि तुम नए नए पौधे लगाते हो और उनको रोज पानी भी देते हो। ये तुम बहुत अच्छा काम करते हो। तुम्हें ये सब करना किसने सिखाया?
सर, ये सब मुझे मेरे पिताजी ने सिखाया है। वो कहते हैं कि हमारे आसपास पौधे लगाने से पर्यावरण अच्छा रहता है। पौधों में भी हमारी तरह जीवन होता है, इसलिए हमें उन्हें रोज पानी देना चाहिए।
वाह बेटा, देखकर बहुत खुशी हुई कि इतनी कम उम्र में तुम इतना सब कुछ सोचते हो। तुम्हारे पिता तुम्हें बहुत अच्छी शिक्षा देते हैं। एक बार मोहित अपने माता पिता के साथ एक मेले में जाता है। मेले में ढेर सारे खिलौनों की दुकान थी। खिलौनों को देखकर मोहित का मन उन्हें लेने का करता है।
पिताजी, मुझे ये खिलौने दिलाओ ना।
उसके पिता दुकानदार से खिलौनों का दाम पूछते हैं, मगर खिलौने बहुत महंगे थे।
बेटा, ये तो बहुत महंगा है, मगर तू चिंता मत कर, मैं तुझे आज एक ऐसी चीज दिलाऊंगा जिससे तू खुद भी कुछ खरीद सकता है। वो क्या है पिताजी?
मोहित सोच में पड़ जाता है कि ऐसी कौन सी चीज है। तभी उसके पिता उसे एक दुकान पर ले जाते हैं जहां पर ढेर सारी गुल्लक थी। उसके पिता मोहित के लिए एक गुल्लक खरीद लेते हैं।
बेटा, इस गुल्लक में तू रोज थोड़े थोड़े पैसे डाला कर। जब ये गुल्लक भर जाएगी तो देखना इस गुल्लक में ढेर सारे पैसे जमा हो जाएंगे।
मोहित को अपने पिता की बात सुनकर बहुत अच्छा लगता है।
पिताजी, ये तो किसी जादू की तरह है। अब से मैं भी रोज इस गुल्लक में पैसे जमा किया करूंगा।
मोहित अपने पिता से वो गुल्लक ले लेता है और बहुत खुश हो जाता है। तब से मोहित रोज अपनी गुल्लक में थोड़े थोड़े पैसे डालने लगा। मोहित के पिता ने उसे अच्छी अच्छी आदतें सिखाई हुई थी। जब भी मोहित किसी बुजुर्ग व्यक्ति को देखता था तो वो मदद करने उनके पास पहुंच जाता था। एक बार ऐसे ही एक बूढ़ी औरत के हाथ में बहुत सारा सामान था और वो सड़क पार करने से डर रही थी। मोहित उन्हें देखते ही उनके पास जाता है।
अम्मा, आपके हाथ में कितना सारा सामान है, लाओ अपना सारा सामान मुझे दे दो, मैं आपको सड़क पार करवा देता हूं।
जब मोहित उन बूढ़ी औरत को सड़क पार करवा देता है तो वो बहुत खुश हो जाती है। खुश रहो बेटा, भगवान तुम्हारा भला करे। ये लो कुछ पैसे रख लो, इन पैसों से कुछ खा लेना बेटा। मोहित जब लोगों की मदद किया करता था तो वो लोग खुश होकर उसे पैसे दे दिया करते थे। मोहित उन पैसों को उड़ाने की बजाय अपने गुल्लक में डाल देता था। कुछ महीनों बाद मोहित अपने गुल्लक को हिलाकर देखता है। उसे गुल्लक से कुछ आवाज नहीं आ रही थी। ये देखकर मोहित अपने मन में सोचता है।
लगता है शायद ये गुल्लक भर गई है। पिताजी ने कहा था कि अगर गुल्लक से आवाज ना आए तो समझ जाना कि गुल्लक भर गई है। अब मुझे इस गुल्लक को तोड़ देना चाहिए।
मोहित फिर अपने गुल्लक को तोड़ देता है। उस गुल्लक से ढेर सारे पैसे निकलते हैं। वो पैसे जो उसने रोज थोड़े थोड़े करके जोड़े थे। इतने सारे पैसे देखकर मोहित बहुत खुश हो जाता है। वो सोच में पड़ जाता है कि वो इन पैसों से क्या खरीदे। बहुत सोचने के बाद उसके मन में ख्याल आता है।
पिताजी मेरे लिए कितना कुछ करते हैं, मुझे अच्छे कपड़े दिलाते हैं, मगर खुद गंदे और फटे पुराने कपड़े पहनते हैं। मैं इन पैसों से अपने पिताजी के लिए अच्छे कपड़े खरीद लेता हूँ। पिताजी ये देखकर बहुत खुश हो जाएंगे।
मोहित फिर एक कपड़ों की दुकान पर जाता है। वो अपने पिता के लिए कपड़े खरीद लेता है और उन्हें एक बॉक्स में पैक करा देता है। जब शाम को उसके पिता घर आते हैं तो वो अपने पिता के पास जाता है।
पिताजी, लो, मैं आपके लिए कुछ लाया हूँ।
मोहित अपने पिता को वो बॉक्स देता है। मोहित के पिता को उस बॉक्स को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उस बॉक्स में क्या है।
मोहित बेटा, इस बॉक्स में क्या है? पिताजी, पहले आप इस बॉक्स को खोलो तो सही, तभी तो पता चलेगा ना।
मोहित के पिता वो बॉक्स खोलते हैं। बॉक्स में कपड़ों को देखकर वो खुश तो होते हैं, मगर वे सोचते हैं कि मोहित के पास इतने पैसे कहाँ से आए।
बेटा, कपड़े तो बहुत अच्छे हैं, मगर तेरे पास इतने पैसे कहाँ से आए? पिताजी, आपने जो गुल्लक मुझे दी थी ना, मैं उसमें रोज पैसे डालता था। आज जब मैंने वो गुल्लक तोड़ी तो उसमें से ढेर सारे पैसे निकले। आप मेरे लिए कितना कुछ करते हो, इसलिए मैंने सोचा उन पैसों से मैं आपके लिए कपड़े खरीद लूं।
ये सुनकर उसके पिता की आंखों से खुशी के आंसू बहने लगते हैं।
बेटा, तू इतना छोटा होकर मेरे बारे में इतना सोचता है।
इतना कहते ही मोहित के पिता उसके गले से लग जाते हैं। एक दिन मोहित की स्कूल की छुट्टी थी। मोहित घर पर ही था। मोहित की माँ वैसे तो रोज उसके पिता को खाना देने फैक्ट्री जाती थी, मगर उस दिन वो नहीं जाती। मोहित बेटा, ये टिफिन अपने पिताजी को दे आओ।
ठीक है माँ।
मोहित अपनी माँ से टिफिन ले लेता है और अपने पिता को खाना देने चला जाता है। मोहित के पिता उसे देखकर कहते हैं,
अरे मोहित बेटा, आज तू स्कूल नहीं गया? पिताजी, आज स्कूल की छुट्टी थी तो माँ ने कहा आज तू ही अपने पिताजी को खाना देकर आ जा, इसलिए मैं आपको खाना देने आ गया।
मोहित के पिता मोहित से टिफिन ले लेते हैं और उसे बीस रुपए देते हैं।
ले बेटा, ये कुछ पैसे रख ले, रास्ते में कुछ खा लेना, ठीक है?
मोहित अपने पिता से पैसे ले लेता है। जब वो रास्ते में चल रहा था तभी उसकी नजर एक कबाड़ी की दुकान पर रखी एक गुल्लक पर पड़ती है। उस गुल्लक को देखकर मोहित अपने मन में सोचने लगता है,
वाह, ये गुल्लक कितनी अनोखी लग रही है। मुझे वैसे भी ये गुल्लक खरीदनी थी, क्यों ना मैं इस गुल्लक को ही खरीद लूं।
मोहित ये सोचते ही दुकानदार के पास जाता है।
अंकल अंकल, ये गुल्लक कितने की है? बेटा, बीस रुपए की है।
मोहित के पिता ने जो उसे खाने के लिए बीस रुपए दिए थे, वो उन पैसों से वो गुल्लक खरीद लेता है और अपने घर आ जाता है। मोहित ने कुछ पैसे बचाकर रखे हुए थे। जैसे ही वो उस गुल्लक में पैसे डालने लगता है तो उस गुल्लक से आवाज आने लगती है, मैं एक जादुई गुल्लक हूं।
मोहित ये देखकर बहुत चौंक जाता है।
मैं कोई सपना देख रहा हूँ या तुम सच में बोल रहे हो?
हाँ, मैं सच में बोल सकती हूँ। मैं एक जादुई गुल्लक हूँ। अगर तुम मेरे अंदर पैसे डालोगे तो वो पैसे दो गुने हो जाएंगे और तुम जब चाहो उन पैसों को मेरे से कहकर ले सकते हो। मोहित ये सुनकर बहुत खुश हो जाता है। मोहित रोज पैसे बचाकर जादुई गुल्लक में डालने लगा। जादुई गुल्लक में पैसे डालते ही मोहित के पैसे दोगुने होते जा रहे थे। तभी कुछ महीनों बाद मोहित के पिता काम करके अपने घर लौट रहे थे। रास्ते में एक कार ने उन्हें टक्कर मार दी। मोहित के पिता को बहुत चोट आई थी। आसपास के लोगों ने उन्हें हॉस्पिटल में भी भर्ती करा दिया। जब मोहित की मां और मोहित को ये खबर पता चलती है तो वो हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। ज्यादा खून बहने की वजह से मोहित के पिता का ऑपरेशन करना जरूरी था, नहीं तो उनकी जान भी जा सकती थी। ऑपरेशन के लिए एक लाख रुपए चाहिए थे। मोहित की मां को कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं थे। मोहित दौड़ता हुआ अपने घर जाता है। जो पैसे उसके दोगुने हो गए थे वो जादुई गुल्लक से कहकर ले लेता है और मोहित उन पैसों को हॉस्पिटल में जमा करा देता है। मोहित की मां ये देखकर चौंक जाती है और उससे पूछती है, मोहित बेटा, तेरे पास इतने पैसे कहां से आए? कहीं तो कहीं तो कुछ गलत काम करके ये पैसे तो नहीं लाया ना?
माँ, मैंने कुछ गलत काम नहीं किया है। मैं आपको सब बताऊंगा, पहले पिताजी को सही हो जाने दो।
मोहित के पिता का ऑपरेशन हो जाता है। कुछ दिनों बाद मोहित के पिता बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और अपने घर आ जाते हैं। मोहित अपने माता पिता को जादुई गुल्लक के बारे में बताता है। ये सुनकर मोहित के माता पिता भी बहुत खुश हो जाते हैं। अब मोहित के साथ साथ उसके पिता भी अपनी सारी जमा पूंजी जादुई गुल्लक में डालने लगे और उनके पैसे दोगुने होने लगे। इसका नतीजा ये हुआ कि उनके घर के हालात अब सुधरने लगे। मोहित के पिता ने अपना खुद का काम शुरू कर लिया और मोहित अब बड़े स्कूल में पढ़ने लगा। इस तरह जादुई गुल्लक की मदद से उनका जीवन पूरी तरह से बदल गया।